Hello everyone I am Toulan Kumar and welcome y'all once again to my channel तो C-SAP के official website पे C-SAP की schedule release कर दी गई है तो इसे download करने के लिए आपको सबसे पहले C-SAP की website पे जाना है उसके बाद नीचे scroll करके C-SAP special पे click करना है उसके बाद वहाँ पे tentative schedule करके एक option दिखा रहा हूँ उसके खरके क्लिक करना है जिसके बाद आपका schedule download हो जाएगा यहाँ पे दो point जो note करने वाली यह है कि यह schedule अभी बिटेंटिटिव है यानि dates fixed नहीं है अभी भी change हो सकती है और second point जो note करने वाली है कि पहले जो people i3 तरीची वाला schedule release किया गया था है उसमें कुछ changes करने के बाद यह schedule release किया गया देखते हैं कि वो changes कौन कौन से हैं तो सबसे पहले vacancy display करने की date को आप 25 October कर दिया गया है और अब आप registration और payment 26 October से ले गया 28 October तक कर सकते हैं choice filling की date 26 October से 29 October तक है और C7 Round 1 का result 30 October को आने वाला है उसके बाद online reporting के लिए 30 से 1 November तक कर date दिया गया है और उसके बाद 36 October Round 2 का result 3 November को आएगा नहीं पर सबसे नीचे यह mention किया गया है कि physical reporting के dates के लिए आपको Allotted Institute का official website को चेक करते रहना है तो वीडियो अगर helpful लगाऊगा तो वीडियो का like और share जरूर कर दीजेगा और चैनल को subscribe करके notification on कर लिजेगा ताकि जोसा counseling और CSAB counseling से जुरे सारे update आपको सुर से पहले मिल सके तो मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए भाएबाए